हलो फ्रेंड्स इस वीडियो में हम बताएंगे कि भारत में 1950 से 2020 तक राष्ट पती पत पर कब से कब तक काम किये आप लोगों से निवेदन है कि इसे पूरा देखें लाइक और सस्क्राइब जरूर करिए तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो का भारत के पहले रा आजियंदर प्रशाद जिनका जन्म 3 दिसंबर 1884 में हुआ इनका कारेकाल 26 जन्वरी 1950 से 13 मई 1962 तक रहा भारत के दूसरे राष्टपती शर्वपल्ली राधा क्रिश्डन जिनका जन्म 5 सितंबर 1888 में हुआ इनका कारेकाल 13 मई 1962 से 13 मई 1900 सर्शट तक रहा भारत के दूसरे राष्टपती जाकीर भुषैन जिनका जन्म 8 परवरी 1897 में हुआ इनका कारेकाल 13 मई 1900 सर्शट से तीन मई 1979 तक रहा वी वी गिरी ये कारेवाहक राष्टपती पत पर रहें इनका कारेकाल 20 जुलाई 1979 तक रहा मोहमत हिदाय तुल्ला कारेवाहक राष्टपती के बत पर रहें इनका कारेकाल 20 जुलाई 1979 से 24 अगस 1979 तक रहा तो भारत के चोथे राष्टपती वी वी गिरी इनका जन्म 10 अगस 1994 इनका कारेकाल 24 अगस 1979 से 24 अगस 1974 तक रहा भारत के पाच्वे राष्टपती पक्रुदीन अली अहमत जिनका जन्म 13 मई 1905 इनका कारेकाल 24 अगस 1974 से 11 फर्वरी 1977 तक रहा वी डी जत्ती कारेवाहक राष्टपती के बत पर रहें इनका कारेकाल 11 फर्वरी 1977 से 25 फर्वरी 1977 तक रहा भारत के छठे राष्टपती नीलम संजीव रेड़ी जिनका जन्म 1913 इनका कारेकाल 25 जुलाई 1977 से 25 जुलाई 1982 तक रहा भारत के सात्वे राष्टपती यानी जैल शिंग जिनका जन्म 5 मई 1916 इनका कारेकाल 25 जुलाई 1982 से 25 जुलाई 1987 तक रहा भारत के आठे राष्टपती यानी जिनका जन्म 4 दिसंबर 1910 इनका कारेकाल 25 जुलाई 1987 से 25 जुलाई 1992 तक रहा भारत के नवे राष्टपती संकर दयाल शर्मा जिनका जन्म 19 अगस्ट इनका कारेकाल 25 जुलाई 1992 से 25 जुलाई 1997 तक रहा भारत के दस्वे राष्टपती के आर नारायन जिनका जन्म 27 अक्टूबर 1920 इनका कारेकाल 25 जुलाई 1997 से 25 जुलाई 2002 तक रहा और भारत के इग्रहवे राष्टपती इनका कारेकाल 25 जुलाई 2002 से 25 जुलाई 2007 तक रहा भारत के बारा हुए राष्टपती प्रत्थम महिला राष्टपती प्रतिभा पाटी इनका जन्म 19 दिसंबर 1934 इनका कारेकाल 25 जुलाई 2007 से 25 जुलाई 2002 तक रहा भारत के इनका जन्म 19 दिसंबर 1935 इनका कारेकाल 25 जुलाई 2012 से 25 जुलाई 2007 तक रहा भारत के 14 जुलाई राष्टपती रामनात गोवित इनका जन्म 1 अक्टूबर 1945 इनका कारेकाल 25 जुलाई 2017 से अब तक कारेकाल में हैं तो दोस्तों आपको हमारा वीडियो कैसा लगा इसे लाइक और शेयर करना ना भूले और सस्क्राइब जरूर करें धन्यबाद क्या आपको